जय शनिदेव दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यदि आप डेली का राशिफल जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। यहाँ आपको डेली का राशिफल मिलेगा, साथ ही शुभ अंक, भाग्यशाली रंग और साथ में उपाय आपको जानने को मिलेंगे। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 27 जुलाई 2024 के धनु राशिफल के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा होगा। 27 जुलाई 2024 श्रावण माह का कृष्ण पक्ष का शनिवार का दिन होगा। शनिवार का दिन भगवान शनिदेव को समर्पित होता है। सप्तमी तिथि रात नौ बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद अष्टमी तिथि शुरू हो जाएगी। रेवती नक्षत्र दोपहर बारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। इसके बाद अश्वनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। धृति योग रात दस बजकर तैंतालीस मिनट तक होगा। उसके बाद शूल योग शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव कर्क राशि में विराजमान होंगे, यानी आपके आठवें घर में, और यहाँ से दूसरे घर पर दृष्टि डालेंगे। चंद्रदेव मेष राशि में विराजमान होंगे, यानी आपके पांचवें घर में स्थित होंगे और यहाँ से ग्यारहवें घर पर दृष्टि डालेंगे। राहु काल का समय सुबह नौ बजकर सोलह मिनट से सुबह दस बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सात मिनट से दोपहर बारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। दोस्तों, 27 जुलाई शनिवार के दिन मंगलदेव सूर्य की कृतिका नक्षत्र से निकलकर चंद्रमा के स्वामित्व वाले रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे और यहाँ मंगल का नक्षत्र परिवर्तन धनु राशि के लोगों पर सकारात्मक असर डालेगा। ऊर्जा, साहस, पराक्रम, इच्छा शक्ति, नेतृत्व जैसे गुणों और जमीन, जायदाद, मकान, गाड़ी आदि सुख सुविधाओं के कारक ग्रह मंगल को वैदिक ज्योतिष में ग्रहों का सेनापति माना गया है। मंगलदेव यहाँ आपके छठे भाव में विराजमान हैं, जहाँ देवगुरु बृहस्पति के साथ ये युति किए हुए हैं। तो ऐसे में मंगल और गुरु की स्थिति आपके ऊपर परिश्रम का दबाव डाल सकती है, यानी कार्य का दबाव ज़्यादा होगा। इस दौरान व्यवसाय में कठिन परिश्रम करना होगा, लेकिन आपके द्वारा किया गया कठिन परिश्रम, आपके द्वारा किए गए प्रयास रंग लाएंगे, आपको सफलता की ओर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेंगे। इस दौरान आप अपने शत्रुओं पर हावी होंगे। कोई भी शत्रु, कोई भी विरोधी आपके सामने नहीं टिक पाएगा। इस दौरान आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखना होगा। एग्जाम की तैयारी में सीनियर और फ्रेंड्स का पूरा सहयोग मिलेगा। कारोबारियों को व्यवसाय से लाभ होने की संभावना रहेगी। बिजनेस में नई योजनाओं की शुरुआत हो सकती है जो भविष्य में काफ़ी लाभकारी साबित होंगी। नौकरी पेशेवर जातकों को कंपनी की ओर से रहने का आवास भी मिल सकता है।
आपके अंदर आत्मविश्वास और ऊर्जा में वृद्धि होगी। लंबे समय से रुके हुए कार्य फिर से शुरू होंगे, यानी मंगल की कृपा दृष्टि आप पर बनी होगी। चंद्रमा की स्थिति आपको असीम ऊर्जा और जीवन के प्रति उत्साह से भर देगी। आपका कल्पनाशील और मनोरंजक स्वभाव चमकेगा और आपके आसपास के लोगों को मंत्रमुग्ध कर देगा। आप मानसिक क्षमता और सहनशक्ति की वृद्धि महसूस करेंगे, जिससे यह चुनौतीपूर्ण कार्यों से निपटने या नए विचारों पर विचार मंथन करने के लिए एक उत्कृष्ट दिन बन जाएगा। हालाँकि यहाँ आपको अपने क्रोध और अधीरता से सावधान रहना होगा। उग्र ऊर्जा को उत्पादक प्रयासों में लगाएँ। आपकी बुद्धिमत्ता और ज्ञान आज आपकी सबसे बड़ी संपत्ति होगी, इसलिए अपनी अंतरात्मा पर भरोसा रखें, साहसिक कदम आगे बढ़ाएँ, दिन की गतिशील ऊर्जा को अपनाएँ और अपने साहसिक भावना को रोमांचक अवसरों की ओर ले जाने दें। आज के लिए शुभ अंक सात होगा, शुभ रंग हल्का नीला होगा और महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए शुभ समय दो बजे से तीन बजकर तीस मिनट तक का होगा। चंद्रमा की मेष राशि में स्थित होने से यह चरण आपके पेशेवर संबंधों के माध्यमों से व्यक्तिगत विकास के लिए एक विशिष्ट अवसर प्रस्तुत करेगा। आप देख सकते हैं कि सहकर्मियों और आकाओं के साथ आपके भावनात्मक संबंध मजबूत हो रहे हैं, लेकिन किसी भी संभावित संघर्ष या असहमति को प्रबंधित करने के लिए यह स्पष्ट संचार बनाए रखना महत्वपूर्ण है। आवेश में आकर कार्य करने से सावधान रहना होगा, क्योंकि इससे अस्थायी बाधाएँ उत्पन्न हो सकती हैं। इसके बजाय अपनी टीम के भीतर गहरे संबंध और विश्वास को बढ़ावा देने पर ध्यान केंद्रित करें। धैर्य और परिश्रम महत्वपूर्ण होगा, लेकिन लाभ पर्याप्त होगा। इन चुनौतियों को अपने करियर की संतुष्टि और सफलता को बढ़ाने के अवसर के रूप में देखें। आपके जन्मजात नेतृत्व गुणों और संतुलन को बढ़ावा मिलेगा, जिससे वित्तीय उन्नति के लिए उपजाऊ जमीन तैयार हो सकती है। विवेकपूर्ण चुनाव करने की आपकी क्षमता बढ़ेगी, जिससे समृद्धि में वृद्धि का मार्ग खुलेगा। परोपकारी प्रयासों में भाग लेने से न केवल आपकी भविष्य की वित्तीय स्थिति को बढ़ावा मिलेगा, बल्कि गहरी व्यक्तिगत संतुष्टि भी मिलेगी। व्यापारिक वातावरण हलचल भरा है, विशेष रूप से कमोडिटी क्षेत्र में, जो महत्वपूर्ण कमाई का प्रमुख अवसर प्रदान करता है। अनुमानित न्यूनतम व्यय के साथ आपकी कुल संपत्ति वृद्धि के लिए तैयार है। अपने रिटर्न को अनुकूलित करने के लिए निवेश को वस्तुओं में लगाने पर विचार करें। अपना आत्मविश्वास बनाए रखें, अपनी प्रवृत्ति पर भरोसा रखें, सफलता आपकी मुट्ठी में है। चंद्रमा आपके पांचवें घर में है। चंद्रमा के परिणाम में सूर्य, केतु और चंद्रमा का प्रभाव होगा। यहाँ आप हमेशा सही तरीके से पैसा कमाने की कोशिश करेंगे, कभी कोई गलत तरीका नहीं अपनाएँगे। व्यापार में तो सामान्य लाभ की प्राप्ति होगी, लेकिन निश्चित रूप से सरकार की ओर से सम्मान और सहयोग प्राप्त होगा और उसके द्वारा समर्थित कोई भी जीत आपको हासिल हो सकती है।
यहाँ आपको अपनी योजनाओं को गुप्त रखने की आवश्यकता होगी, अन्यथा आपका कोई अपना नज़दीकी आपकी योजनाओं को किसी से शेयर कर सकता है, उससे आपको नुकसान पहुंच सकता है। तो ऐसे में आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, अभद्र भाषा का प्रयोग करने से बचना होगा, अन्यथा आप मुसीबतों को निमंत्रण देने का कार्य करेंगे। यहाँ आपकी आमदनी और प्रतिष्ठा में दोनों में वृद्धि होगी। तो ऐसे में लोगों की सेवा करें, लोगों का सहारा बने, स्वार्थी बनने से बचें, लालची भरी योजनाओं से दूर रहें तो आपके लिए अच्छा होगा। आपके लिए पैसा बचाने का आपका ख्याल आज पूरा हो सकता है। आज आप उचित बचत कर पाने में सक्षम होंगे। दोस्तों के साथ शाम बेहद मज़ेदार और हंसी खुशी से भरपूर रहेगी। आज हो सकता है कि पहली नज़र में ही आपको कोई पसंद कर ले। आपका व्यक्तित्व तो ऐसा है कि ज़्यादा लोगों से मिलकर आप परेशान हो जाते हैं और फिर अपने लिए वक्त निकालने की कोशिश करने लग जाते हैं। इस लिहाज से आज का दिन आपके लिए बहुत उम्दा रहने वाला है। आज आपको अपने लिए पर्याप्त समय मिलेगा। आपको महसूस होगा कि आपका जीवन साथी इससे बेहतर पहले कभी नहीं हुआ। ग्रह इशारा कर रहे हैं कि धार्मिक क्रियाकलापों की अधिकता हो सकती है। मसलन आप मंदिर जा सकते हैं, धर्म कर्म के कार्य कर सकते हैं, किसी धार्मिक यात्रा पर जाने का प्लान कर सकते हैं। दान दक्षिणा भी संभव है और ध्यान धारणा का अभ्यास भी किया जा सकता है। तो ऐसे में धन संपत्ति में अच्छी बढ़ोतरी होगी, व्यवसाय फलेगा फूलेगा, पारिवारिक रिश्ते अच्छे होंगे, प्रेम आदि के लिए भी यह समय शानदार साबित होगा और वैवाहिक जीवन में खुशियों भर भरा होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।